कल दूसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे नरेंद्र मोदी। राष्ट्रपति भवन के फोरकोर्ट में समारोह होगा। नरेंद्र मोदी के शपथ ग्रहण के लिए करीब 6000 मेहमानों को न्योता। शाम के 7 बजे होगा कार्यक्रम। बिम्स्टेक देशों के राष्ट्राध्यक्ष भी पीएम मोदी के शपथ ग्रहण में शामिल होंगे। दिल्ली पहुंचे बांग्लादेश के राष्ट्रपति। कल सुबह राजघाट जाएंगे पीएम मोदी। अटल बिहारी वाजपेयी के समाधि स्थल पर भी जाएंगे। मोदी के शपथ ग्रहण में शामिल होंगे कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी, सोनिया गांधी भी शिरकत करेंगी। मंत्रिमंडल को लेकर दिन भर चलता रहा बैठकों का दौर। प्रधानमंत्री मोदी से अमित शाह की करीब 4 घंटे तक मुलाकात। पीएम से मिलने लोक कल्याण मार्ग पहुंचे राजनाथ सिंह, एनएसए अजीत डोभाल ने भी मुलाकात की। बीजेपी के संगठन महासचिव के साथ अमित शाह ने बैठक की। संभावित मंत्रियों को लेकर माथापच्ची के कयास। नीतीश कुमार से भी मिले अमित शाह, जेडीयू से संभावित मंत्रियों को लेकर चर्चा के कयास। अरुण जेटली ने पीएम मोदी को लिखी चिट्ठी, खराब सेहत का हवाला देकर मंत्री पद नहीं देने की अपील की। अरुण जेटली के घर पहुंचे पीएम मोदी, पूर्व वित्त मंत्री से सेहत को लेकर जाना हालचाल। मोदी मंत्रिमंडल में शामिल हो सकते हैं जेडीयू के 2 नेता, शिवसेना के कोटे से भी हो सकते हैं 2 मंत्री। मोदी के शपथ ग्रहण में शामिल होने को लेकर ममता बनर्जी का यू टर्न, कहा सॉरी मोदी जी नहीं आ पाऊंगी। ममता बनर्जी ने बीजेपी पर लगाया शपथ ग्रहण के बहाने सियासत का आरोप, कहा किसी को नहीं दिखाना चाहिए नीचा। मारे गए बीजेपी कार्यकर्ताओं को शपथ का न्योता के परिवार वालों को शपथ का न्योता भेजने पर भड़की ममता, कहा बंगाल में नहीं हुई कोई चुनावी हिंसा, आपसी रंजिश में हत्याएं हुई। शपथ ग्रहण में ममता के नहीं आने पर बीजेपी बेफिक्र, कहा सत्तारूढ़ पार्टी तय करेगी किसे बुलाना है किसे नहीं।
प्रधानमंत्री शपथ ले रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता नहीं आएंगे तो फिर कौन आएगा? और ऐसे कार्यकर्ता जिन्होंने बहुत कुछ खोया है वो नहीं आएंगे तो फिर कौन आएगा? कौन आए कौन नहीं आए ये तय करने का काम ममता जी करेंगे कि या हम लोग करेंगे?
बीजेपी ने परिवारों को दिया है शपथ ग्रहण का न्योता, चुनाव के दौरान हुई थी कार्यकर्ताओं की हत्या। मारे गए कार्यकर्ताओं के परिजनों ने हावड़ा से दिल्ली के लिए पकड़ी ट्रेन, करीब 70 लोग करेंगे शपथ ग्रहण में शिरकत। पीएम के शपथ ग्रहण के दौरान धरना देंगी मुख्यमंत्री ममता बनर्जी, चुनावी हिंसा के कारण बेघर हुए टीएमसी कार्यकर्ताओं के समर्थन में धरना। अमित शाह और रविशंकर प्रसाद ने राज्यसभा की सदस्यता से इस्तीफा दिया, लोकसभा में नई पारी के लिए तैयार। तेज हुई राहुल को मनाने की कोशिश, घर पहुंचे शीला दीक्षित समेत कई नेता, लेकिन कांग्रेस अध्यक्ष ने मुलाकात ही नहीं की।
Rajasthan में तेज हुए बगावती सुर, कांग्रेस विधायक रामनारायण मीणा ने किया सरकार गिरने का दावा। जयपुर में राजस्थान प्रदेश कांग्रेस की बैठक, राहुल गांधी से इस्तीफा वापस लेने का प्रस्ताव। जयपुर में कांग्रेस ऑफिस के बाहर कार्यकर्ताओं ने हवन पूजन किया, राहुल गांधी से इस्तीफा वापस लेने की अपील की। बेंगलुरु में कांग्रेस दफ्तर के बाहर कार्यकर्ताओं का प्रदर्शन, राहुल गांधी से इस्तीफा वापस लेने की मांग। भोपाल में किसानों के प्रतिनिधिमंडल से मिले कमलनाथ, 2 दिन की हड़ताल पर है किसान यूनियन। कर्नाटक में सरकार बचाने की कोशिश तेज, बेंगलुरु में कांग्रेस और जेडीएस नेताओं की बैठक। भुवनेश्वर में नवीन पटनायक ने ली सीएम पद की शपथ, 5वीं बार बने ओडिशा के मुख्यमंत्री। नवीन पटनायक ने मंत्रिमंडल में 21 मंत्रियों को शामिल किया, 10 नए चेहरों को शामिल किया गया। गोरखपुर में बीजेपी विधायक ने उठाया बेरोजगारी का मुद्दा तो भड़के सीएम योगी, एमएलए की बुद्धि पर सवाल उठाए।
पिपराइच में चीनी मिल क्या रोजगार और नौकरी का साधन नहीं है क्या? एम्स में जो नौकरियां आएंगी क्या नौकरी और रोजगार के साधन नहीं है क्या? ये बुद्धि की कमी है और विवेक का अभाव है।
करीब एक महीने बाद गोरखपुर में लगा जनता दरबार, फरियाद करने वालों की कतार। बीजेपी के पेमा खांडू ने अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ली, राज्य के 10वें मुख्यमंत्री बने। पटना में चल रही है महागठबंधन की बैठक, लेकिन कांग्रेस के किसी भी नेता ने शिरकत नहीं की।
कमान से हम मिलने जा रहे हैं। जब उन्होंने निमंत्रण दिया है तो मेरे ख्याल से इसमें कोई बात होनी नहीं चाहिए।
जगनमोहन रेड्डी ने पिता वाईएसआर रेड्डी के स्मारक पर श्रद्धांजलि दी, कल लेंगे आंध्र के सीएम पद की शपथ। शपथ ग्रहण से पहले बालाजी के दरबार में पहुंचे जगनमोहन रेड्डी, साथ थी विधायकों की टोली। खत्म नहीं हो रही रॉबर्ट वाड्रा की मुश्किलें, लंदन की प्रॉपर्टी के मामले में पूछताछ करेगा ईडी। रॉबर्ट वाड्रा के विदेश जाने से जुड़ी अर्जी का ईडी ने किया विरोध, दिल्ली हाईकोर्ट ने सुरक्षित रखा फैसला। कार्ति चिदम्बरम को सुप्रीम कोर्ट से एक और झटका, 10 करोड़ रुपए की सिक्योरिटी राशि वापस देने की याचिका खारिज। बंगाल के पुलिस अधिकारी अर्नब घोष सीबीआई के सामने पेश, शारदा स्कैम की एसआईटी टीम के सदस्य थे। दिल्ली में विधानसभा चुनावों से पहले केजरीवाल सरकार का बड़ा दांव, एडमिशन और भर्तियों में सवर्णों को 10% आरक्षण देने का ऐलान। गरीब सवर्णों को 10% आरक्षण के सर्कुलर पर एलजी और दिल्ली सरकार में महाभारत, आम आदमी पार्टी ने लिखी चिट्ठी, सर्कुलर एलजी ने जारी किया।
क्योंकि ये भर्तियों से संबंधित है, इसलिए ये दिल्ली सरकार जो चुनी हुई सरकार है उसके अधीन फिलहाल नहीं है। जितनी भी भर्तियां उससे संबंधित कानून है वो एलजी साहब के अधीन है, तो उन्होंने ये सर्कुलर जारी किया है।
पश्चिम बंगाल के सिलीगुड़ी में भारतीय जनता युवा मोर्चा का शांति मार्च, चुनावी हिंसा के विरोध में प्रदर्शन। पुडुचेरी में बिजली दफ्तर के बाहर बीजेपी का प्रदर्शन, बिजली की कीमतों में बढ़ोतरी को लेकर नाराजगी। छत्तीसगढ़ के सीएम भूपेश बघेल ने दी इफ्तार पार्टी, कांग्रेस समेत दूसरी पार्टियों के नेताओं ने भी शिरकत की। मध्य प्रदेश के कई जिलों में पानी की भीषण किल्लत, लोगों को घंटों तक इंतजार के बाद मिलता है पीने का पानी। बढ़ती गर्मी के बीच पानी को लेकर यूपी में हाहाकार, हमीरपुर में बैलगाड़ी से पानी ढोने को मजबूर गांव वाले। जम्मू कश्मीर के शोपियां में जारी है मुठभेड़, रिहायशी इलाके में 2 से 3 आतंकियों के घिरे होने की खबर। जम्मू कश्मीर के कुलगाम में ताजीपुरा में आतंकियों के साथ सुरक्षा बलों की मुठभेड़, एक आतंकी ढेर। फिर बेपर्दा हुई पत्थरबाजों की साजिश, एनकाउंटर के समय सुरक्षा बलों पर पथराव, जवाबी कार्रवाई में कुछ घायल। जम्मू में आर्मी कैंप के पास पकड़े गए 2 संदिग्ध आर्मी स्टेशन की तस्वीरें पाकिस्तान भेजने का आरोप। बाराबंकी में जहरीली शराब से अब तक 23 लोगों की मौत, लखनऊ के ट्रॉमा सेंटर में भर्ती हैं 19 लोग। कोलकाता के टिम्बर मार्केट में भीषण आग, दमकल कर्मियों की मुस्तैदी की वजह से टला बड़ा हादसा। दुर्गापुर में बालू से लदे ट्रक ने महिला को रौंदा, भड़के गांव वालों ने बालू माफिया के दफ्तर को फूंका। दिल्ली के सदर बाजार इलाके में आग से अफरा तफरी, शॉर्ट सर्किट की वजह से लगी आग, कोई हताहत नहीं। पंजाब की कपूरथला में पिता पुत्र की हत्या, पत्नी की हालत गंभीर, जमीन विवाद में हत्या का शक। दिल्ली अमृतसर हाईवे पर केमिकल से भरे टैंकर को पीछे से आ रहे कंटेनर ने टक्कर मारी, दोनों गाड़ियों में भीषण आग लग गई। दिल्ली सटे फरीदाबाद में महिला के साथ मारपीट का वीडियो वायरल, पति, सास, ससुर और देवर ने की मारपीट। यूपी के बलिया में अवैध निर्माण रोकने पहुंची टीम पर हमला, पथराव में तहसीलदार और 2 थानाध्यक्ष समेत 12 पुलिस वाले घायल। बिहार के जमुई में 5 दिन से गायब 3 युवकों के शव मिलने से हड़कंप, विरोध में बाजार बंद। यूपी के गाजीपुर में कोचिंग से घर जा रहे छात्र की गोली मारकर हत्या, साथी छात्र फरार। बरेली में इंटेलिजेंस में तैनात महिला दरोगा की हत्या से हड़कंप, पुलिस लाइन में बने सरकारी आवास में मर्डर किया गया। कल से इंग्लैंड में क्रिकेट वर्ल्ड कप का आगाज, पहले मुकाबले में दक्षिण अफ्रीका से होगा मेजबान इंग्लैंड का मुकाबला। बांग्लादेश के खिलाफ प्रैक्टिस मैच में जीत के बाद टीम इंडिया के हौसले बुलंद, कप्तान कोहली ने माना राहुल के शतक से सुलझी नंबर 4 की गुत्थी। लंदन के मैडम तुसाद म्यूजियम में टीम इंडिया के कप्तान विराट कोहली की एंट्री, कल मोम के पुतले का उद्घाटन होगा। पाकिस्तान को मिली अगले साल होने वाले एशिया कप क्रिकेट की मेजबानी, न्यूट्रल वेन्यू पर भिड़ेंगे भारत और पाकिस्तान। युवा शूटर मनु भाकर को मिला ओलंपिक का टिकट, 10 मीटर पिस्टल के वर्ल्ड कप इवेंट में चौथे पायदान पर आने से साफ हुई एंट्री।
जुलाई में भारत में इलेक्ट्रिक एसयूवी कोना लॉन्च करेगी ह्युंडई। दिवाली से पहले नई ग्रैंड i10 भी बाजार में दस्तक देगी। अमृतसर से सचखंड श्री हरमंदिर साहिब पहुंचे बॉलीवुड स्टार गोविंदा, पूरे परिवार के साथ माथा टेका। जुलाई में भारत में इलेक्ट्रिक एसयूवी कोना लॉन्च करेगी ह्युंडई। दिवाली से पहले नई ग्रैंड i10 भी बाजार में दस्तक देगी। अमृतसर से सचखंड श्री हरमंदिर साहिब पहुंचे बॉलीवुड स्टार गोविंदा, पूरे परिवार के साथ माथा टेका। अब अमरनाथ यात्रा के लिए ऑनलाइन होगा रजिस्ट्रेशन। जम्मू कश्मीर के राज्यपाल ने लॉन्च किया पोर्टल। उत्तर भारत में भीषण गर्मी ने लोगों को परेशान किया। मौसम विभाग के अनुसार अगले 3-4 दिन में और छलांग लगाएगा पारा।
स्टॉर्म एक्टिविटी या बादल वगैरह कोई बहुत ज़्यादा आने वाले नहीं है अगले 4-5 दिनों के दौरान, तो ऐसे में ये तापमान में और 2 से 3 डिग्री की बढ़ोतरी होगी।
राजस्थान में सातवें आसमान पर सूरज की तपिश, बाड़मेर में 46 के पार तापमान। गुजरात में भीषण गर्मी, मौसम विभाग ने अहमदाबाद के लिए जारी किया ऑरेंज अलर्ट। अमेरिका के ओहायो में टोर्नेडो ने भारी तबाही मचाई, पानी में डूब गया शहर, एक की मौत। कैंसस में भी टोर्नेडो ने ढाया कहर, करीब 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार वाली हवाओं ने लोगों की मुसीबतें बढ़ाई। पाकिस्तान की कोट लखपत जेल में नवाज शरीफ से पूछताछ, जर्मनी से 30 बुलेट प्रूफ गाड़ी खरीदने के मामले में जांच एजेंसियों ने पूछे सवाल। पाकिस्तान के सिंध में ईशनिंदा के आरोप में हिंदू डॉक्टर की गिरफ्तारी के बाद भड़का बवाल, हिंदुओं की दुकानों में आगजनी। यूरोपीय संसद का चुनाव खत्म होने के बाद भी जारी है बवाल, बेल्जियम की राजधानी ब्रसेल्स की सड़कों पर विरोध प्रदर्शन। चीन की चुनौतियों का सामना करने के लिए अपनी ताकत बढ़ा रहा है ताइवान, तटीय इलाकों में ताइवानी वायुसेना ने युद्धाभ्यास किया। रूस के पश्चिमी इलाके में भीषण बस हादसा, चीन के 2 नागरिकों की मौत। दूसरे देशों से आने वाले कचरे को लेकर मलेशिया की सख्ती, वापस भेजे जाएंगे 60 कंटेनर।
लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।